जहां गाड़ी लगी हुई है वहीं पे हेली पेड़ बनाया हुआ है और वहीं पे हेलीकप्टर लेंड करेगी और पावर स्टार पॉंसी वहां से मंच तक आएंगे यह मंच है और मंच को आप देख रहे हैं बहुत ही अद्धूर लेकिन साम में इतना भीड हो जाता है लाको यहां पे यगशाला में लोग परिकर्मा कर रहे हैं पंडाल बना हुआ है और बहुत ही सुन्दर पंडाल बना हुआ हुआ है तीस अप्रेल को यहां पे संद सम्मिलन हुआ था जहां पे राम भद्रा चारजी महराज आये हुए थे आदरेनी राम भद्रा चारजी महराज जाए थे तो काफी भीड़ दीर गवर्णर भी आये हुए थे हमारे बिहार के महा महीम राज्यपाल आये हुए थे अभी मैं आपको बताना चाहूंगा कि लगतार कलाकारों का जमखट लगा हुआ है और आप देख सकते हैं यह हैली पेड बना हुआ है हलांकी बारीस हो जाने पता देना चाहते हैं कि कल पावर स्टार पॉंचिंग आएंगे हलीकप्टर से आएंगे और वहीं पर हलीकप्टर लेंड करेगी तो आसे दिखाये वहां पर आप देख रहे हैं फाइर बिर्गेड की जहां गाड़ी लगी हुई है वहीं पर हेली पेड बनाया हुआ है और वहीं पर हेलीकप्टर लेंड करेगी और पावर स्टार पॉंचिंग वहां से मंच तक आएंगे यह मंच है और मंच को आप देख रहे हैं बहुत अधूत मंच बना हुआ है बहुत ब्रिहद मंच बना हुआ है और इस मंच पर हमको जहां तक लगता है कि 200 लोग भी खड़े हो जाएंगे तो कोई प्रवल्म नहीं हुए इतना मजबूत मंच है वाटरप्रूफ मंच है पानी की कोई सम्भावना ही नहीं है लेकिन बाहर जो आप ग्राउंड देख रहे हैं किचल हो गया है चुकि बारिस हो जाने के चलते काफी परिशानी हुई है और किचल हुआ है लोगों जो भी लोग आरज जा रहे हैं लोगों को परिशानी तो होई रही है लेकिन फिर भी सर्धालू की भक्ति देखिए कि इस किचल में भी सर्धालू आये हुए हैं और परिकर्मा कर रहे हैं किचल में भी लोग घुम रहे हैं हलांकि अभी तो सुबह का समय होता खास बीड़ नहीं है लेकिन साम में इतना भीड़ हो जाता है लाखों की तदात में शरदालू यहां पर आते हैं बारिस कोई असर नहीं बारी से कोई प्रभाव नहीं पढ़ने वाला है चुकि जिसके मन में भक्ती है तो उसको बारिस दिगा नहीं सकती है हम आपको दिखाना चाहेंगे हम आपको बता देने शाहते हैं कि पावर स्टार पॉन सिंग का कल लवववानी में आगमन है और कार्स जो विसाल संसमेलन लक्ष्मीर अरान महा यग सहमा भगवती प्राण प्रतिसा महसो दो हजार तेईस जो गड़हनी में हो रहा है लववव कड़なく लवववानी में जो लवव वजब्वानी में प्रस्तान 11 बजह करएंगे लववानी भोजपूर में 12 जा जयाएगी आपको दिखा रहा हूं फोह पर लेंड कर जाएगी उसके बाद साहे बारह बजे उनको विई पी कश में 20 जल्पान के लिए ले जाये जाएगा साढ़े बारह से बारह चालीश तक का उनका प्रोग्राम रहें जो बिस्तराम कश में प्रसाद बितलन आफावरा को करेंगे सिभी मज़ारज़ंगरार कारें बहुति मैं वातावर्ण कर देंगे किनाटा वानी गीți को को देखने के लिए यहां पे सरधालू उमणने वाले हैं और उमीद लगाई जा सकती है कि लाखों की संक्या में कल सरधालू आ सकते हैं चुकि कल तीन मई है कल पुनाहुती भी है और उसी दिन पावर स्टार पॉंसिंग हेलिकप्टर से लवगानी में लेंड करेंगे मंच प उपको बतादू कि एक एक क्ष्ट्रा सीडूल भी में अड़ हो गया है लववानी से इनके इनका का है उव पीर जड्यकाभेजिकर है हलांकि बाचीत के दोरान पता चला कि हलिकप्टर जो कहरी में लेंड भी करने वाला था वहाँ पे भी हलिपेड बनने वाला था लेकिन किसी भी तरह का उनको सहमती नहीं मिल पाया प्रसासन के तरफ से रोक लग गया कि हलिकप्टर लेंड नहीं कर सकती है या क्या मामला था कुछ टेक्निकल इश्यू था जिसके चलते हेलिकप्टर जो कहरी में लेंट तो नहीं करेगी लेकिन जो कहरी में हेलिकप्टर द्वारा पुस वर्षा होगा जो कहरी हेलिकप्टर जाएगी एक मंदिर बन रहा है उस मंदिर में पूजा पाठ चल रहा है उ यह पावर स्टार पॉंचिंग का कारिकरम शीडूल है और लववानी में जिस तरह का संसमिलन हो रहा है और जिस तरह इस्टिती देखी जा रही है हम आपको तमाम चीजों को यहां पर दिखाएंगे बहुत ही सुन्दर बेवस्ता है और बहुत ही अध्वुत लेकिन प्रकृ तटी तो भाई क्या का जा है लेकिन कहीं न कहीं ये बारिस हो जाना भी एक सूना जाता है चुकी ये घाओं में जिस तरह का बारी सुब़ं करें दिया इंदर भगालान ह हन्कि हमें जहां तक लगता है कि पुल्णा होती है, तenden अच्छा हो जाना चाहिए लेकिन इस बारी सब्सक्राइब आप आएं और देखें और इस अद्वूत छण का बेनफीट उठाएं लुफत उठाएं चुकि कहीं न कहीं कहा जाता है कि जहां यग्य हो रहा है वहां चले जाने से भी बहुत सारे विकार आपके खतम हो जाते हैं और बहुत सारे आपके अंदर की जो नेगेटिबीटी है को खतम हो जाती है तो लागतार खबरों के साथ बने रहे हैं कमरा पर सराजु के साथ में सुक्ति वारी थैंकि